नमस्कार, Bhumi's Kitchen & Lifestyle में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक energy drink लाई हूँ जो कि आप सर्दियों में पी सकते हैं और सर्दियों में ये पिया जाता है और बहुत अच्छा रहता है ये पीने के लिए। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए। आप जो है INGREDIENTS हिंदी में देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन जो है ऑन कर ले। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ आलमंड, मतलब बादाम। इसको हम 50 ग्राम लेंगे, आप चाहे तो ज़्यादा मात्रा में बना सकते हैं। तो मैं 50-50 ग्राम करीब ले रही हूँ। तो इसको हम थोड़ा सा नमी उड़ने तक ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और इसमें ले लूँगी मैं काजू 50 ग्राम, इसको भी हम थोड़ा सा भूनेंगे। और यहाँ पे है अखरोट, तो इसको भी हम थोड़ा सा नमी उड़ने तक भूनेंगे। बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, थोड़ा सा जो भी इसका, इसके अंदर पानी वगैरह थोड़ा सा नमी रहेगा वो उड़, उड़ जाएगा, इतना ही आपको रोस्ट करना है। इसके बाद ठंडा होने के लिए रख दीजिए आप लगभग 5 से 6 मिनट के लिए। उसके बाद मैं एक ग्राइंडर जार लेके इसमें डाल रही हूँ और ग्राइंड कर लिया है और इसको दरदरा पीस लें। इसका जो बड़ा-बड़ा है इसको हाथ से निकाल सकते हैं या फिर आप छान के भी निकाल सकते हैं। और इसको आप कोई भी कंटेनर में डाल के स्टोर करके पूरे सर्दियाँ के लिए रख सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें काली मिर्च वगैरह डाल सकते हैं, मगज। और इसका दूध कैसे बनाना है, energy drink कैसे बनाना है, चलिए देखते हैं। इसके लिए मैं 200 से 250 एम एल लिया है दूध। दूध को हम उबालेंगे, उबालने के लिए रखेंगे। अगर आप चाहें तो थोड़ा बहुत पानी मिला सकते हैं इसमें। इसके बाद हमारा जो तैयार किया हुआ पाउडर जो था इसमें हम डालेंगे 1 से 1.5 चम्मच। अगर आप एक आदमी के लिए बना रहे हैं तो 1 से 1.5 चम्मच डालें। और इसको आप सुबह के टाइम पी सकते हैं या फिर शाम को खाना खाने के बाद। इसमें 1 चुटकी डाल दें हल्दी और इसको अभी हम 4 से 5 मिनट के लिए उबालेंगे, जैसे कि उबाल आता है हमारे दूध में। और आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डालें चीनी। चीनी के जगह पर आप बाद में अगर आप चीनी नहीं पीना चाहते हैं तो बाद में आप sugarfee या फिर शहद डाल सकते हैं। ये देखिए हमारा मिल्क जो है बॉइल्ड हो गया है और देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। गोल्डन मिल्क हमारा तैयार हो गया है। मतलब पूरा देखिए कितना अच्छा सुंदर कलर आया है इसमें। हल्दी जो मिलाई थी मैं पहले तो शुरू में कलर नहीं था इतना, तो बाद में जब उबालने के बाद ये ऐसे येलो कलर का हो जाता है।
तो अभी हम इसको सर्व करेंगे। कोई भी आप पीने वाला मग हो, ग्लास हो, इसमें सर्व कर सकते हैं आप। तो आप चाहे तो इसको रात के टाइम खाना खाने के बाद पी सकते हैं या फिर सुबह नाश्ते के साथ पी सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं और दूसरे रेसिपी वगैरह जो देख डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं।